जैसे त्यौहार बता दिए मैंने आपको। फिर चैत्र की कृष्ण पक्ष को ज्यादा बताने की आवश्यकता नहीं, एकम को धुलंडी आई जाती है, होली का अगला दिन धुलंडी। अब इसमें क्या ही समझाना है आपने, कोई समझाने वाली बात है नहीं। अष्टमी, ये मैं बताऊंगा, ये शीतला अष्टमी होती है वास्तव में। लोकल भाषा में अपने इसको बोलते हैं बासोड़ा। ठंडा भोजन करते हैं, मम्मी रात को खाना बना के छोड़ देती है, सुबह खाते हैं अपने। जयपुर के अंदर एक जगह पड़ती है चाकसू, यहां पर मेला होता है। शीतला माता थोड़ी गरीब सी माता जी है, तो इनका वाहन जो है वो गधा है, इसलिए गधों का मेला है, गधों का मेला लगता है यहाँ पे। ये बातें थोड़ी याद रखना। शीतला माता की बातें अन्यत्र कहीं पर और करेंगे अपने। ये शीतला माता चेचक की देवी है। चेचक जब हो जाया करता था तो शीतला माता की पूजा किया करते थे। चेचकन ये सब गर्मी की वजह से होने वाले रोग हैं, शायद इसीलिए वो ठंडे भोजन की व्यवस्था यहाँ पे शीतला माता की गई होगी। जिन महिलाओं के बच्चे नहीं होते वो महिलाएं शीतला माता की पूजा करती है। एकमात्र देवी है जिनकी खंडित मूर्ति की पूजा की जाती है। हम कहते हैं कि माता खुद खंडित है लेकिन हमें अखंड रखती है, हमारे चेचक नहीं होने देती, हमारे दाने नहीं होने देती। हालांकि अपने पश्चिमी राजस्थान में सप्तमी मनाते हैं, और आप में से ज्यादातर को दिमाग में आ रहा होगा कि सर अष्टमी नहीं, हील हातम है। एग्जैक्टली अपने पश्चिमी राजस्थान में हम सप्तमी ही मनाते हैं, पर जयपुर साइड वाले सारे अष्टमी ही मनाते हैं। मंदिर भी शीतला माता का बड़ा जयपुर में ही है, इसलिए एग्जाम में भी अष्टमी वाला ही पूछ लेते हैं भाई। एकादशी के दिन जोहर मेला होता है, और आपको पूछ ले कि भाई ज्यादा जोहर कहाँ हुए, तो आप कहोगे सर अब ये तो हमसे मत ही पूछो, आप भी जानते हो कि चित्तौड़ के अंदर सबसे अधिक जोहर हुए थे, तो जोहर मेला चित्तौड़ में नहीं लगेगा तो कहाँ लगेगा? तो होली के ग्यारह दिन बाद जोहर मेला लगता है, चित्तौड़ में लगता है। शुक्ल पक्ष आ जाओ, चैत्र शुक्ल एकम, पहली क्लास याद कर लीजिए, नया साल, हैप्पी न्यू ईयर। हालांकि अपने को तो पता ही नहीं चलता, एक जनवरी वाले कैलेंडर में हम इतने खोए हुए हैं कि अपने को पता ही नहीं चलता नया साल आ गया। फिर भी आजकल व्हाट्सएप आ गया तो कोई ना कोई मैसेज भेज ही देता है। सच्चे भारतीय हो तो खुद का कैलेंडर फॉलो कीजिए। चैत्र शुक्ल एकम को मनाइए नया साल, तो वो यही है भाई। बसंत ऋतु होती है, नवरात्रे शुरू होते हैं तो बसंत नवरात्र, दोनों याद रखना। नया साल भी होता है और बसंत नवरात्रे शुरू हो जाते हैं।
तृतीया वापस याद कर लो पहली क्लास, चैत्र शुक्ल तृतीया। आपको सर त्योहार खत्म करने हैं, गणगौर, तीज त्योहारा बावड़ी लेडू भी गणगौर, त्योहार खत्म हो जाएंगे। सबसे अच्छी यदि तीज कहीं पर मनाई जाए, तीज नाम आते तो जयपुर तो आना ही है, तो गणगौर भी अच्छी जयपुर की, पर उदयपुर की गणगौर भी खूब फेमस हुई। और उदयपुर वाली फेमस होने का कारण भी रहा कि जेम्स टोड इसके बारे में खूब लिख के गया। कोई पूछे कि जेम्स टोड ने कहा कि गणगौर का वर्णन किया है, तो जेम्स टोड उदयपुर की गणगौर का वर्णन करता है। अपने पढ़ते हैं कि जेम्स टोड मेवाड़ का पहला पॉलिटिकल एजेंट था, तो उदयपुर में रहा, उदयपुर में रहा तो वहां की गणगौर का वर्णन नहीं करेगा तो कहां की गणगौर का करेगा। सबसे अधिक लोकगीत यदि किसी त्योहार के हैं तो गणगौर के हैं। याद रखना भाई, कोई पूछ लेगा कि सर्वाधिक फोक सॉन्ग वाला त्योहार कौन सा है, सर्वाधिक लोकगीतों का त्योहार कौन सा है, तो गणगौर है। नॉर्मली कल ही मैं हंस रहा था कि व्रत किस लिए रखे जाते हैं, कि लड़कियां व्रत रखती है कि अच्छा पति मिले, अच्छे पति की कामना के लिए व्रत किया जाता है। गणगौर वाला थोड़ा अलग है भाई। गणगौर में लड़कियां अच्छे पति की कामना तो करती है कि अच्छा पति मिले, साथ में कहा गया कि सब अच्छी भाभी भी मिले, मेरे भाई को भी अच्छी पत्नी मिले, अच्छी भाभी की कामना के लिए भी व्रत किया जाता है। तो लड़कों, गणगौर वाले दिन सब बहनों को राजी रखना, क्योंकि यदि उसने व्रत में थोड़ी गड़बड़ कर दी तुम्हारा भविष्य अंधकार में आ जाएगा। मुझे नहीं पता आपने गीत सुना होगा कि नहीं सुना होगा, पर अक्सर गांव के अंदर गणगौर पे गीत गाते रहते हैं। राई सी भोजाई दे कान कंवर सो बीरो दे, राई सी भोजाई दे, राई मतलब मां पार्वती। लड़कियां मांग रही है कि हमें पार्वती जैसी भाभी दे, इसका मतलब भाभी मांगी तो जाती है गणगौर पर, और वो भी कैसी हो, पार्वती जैसी। और मुझे लगता है मां पार्वती से ज्यादा सहनशील महिला तो इस दुनिया में हुई कौन होगी, जिसने भगवान शंकर जैसे व्यक्ति के साथ में निबाह कर लिया, उस महिला से अच्छी महिला तो क्या ही होगी। तो कोई लड़की चाहेगी तो भाई मेरा भाई के पीछे भी यदि निबाह करने वाली आए तो मां पार्वती जैसी आए कोई। यार शिव जी कहाँ भांग धतूरे पीने वाला आदमी, नहाए नहीं, भूतों की टोली साथ में घूमे, बात बात पे गुस्सा करने वाला व्यक्ति, उसके साथ में कोई महिला प्यार कर ले उससे, उसके साथ में रह जाए, इससे बड़ा तो अच्छी महिला और क्या ही होगी। हर बहन को भी पता है कि अपने भाई में लक्षण तो ज्यादा नहीं है, तो कोई सियाणी आई बापड़ी तो ही पीछे निकालेगी, वरना तो पार नहीं पड़ेगी। लड़कियां कहती है राई सी भोजाई दे, कि भोजाई मिले तो मां पार्वती जैसी मिले। तो तृतीया को गणगौर अंतिम त्योहार, जयपुर उदयपुर में सबसे अच्छी। उदयपुर की गणगौर का टोड वर्णन करता है। सबसे अधिक लोकगीत होते हैं, अच्छे पति और अच्छी भाभी की कामना के लिए व्रत किए जाते हैं। मैं दो एक बात और बताऊं, गणगौर की मैं दो एक बातें और बताता हूं आपको। तृतीया को होती है गणगौर। देखो दो चीजें, गण और गौर। गण का मतलब शिव जी, गौर का मतलब पार्वती। पार्वती जी गौर भी तो कहते हैं। शिव जी वाला एक गीत फेमस हुआ था, उसकी लाइन भी थी ना, गोरा भांग रगड़ के बोली तेरे संग भूतों की टोली। गोरा मतलब पार्वती है। हम शिव जी को अपनी लोकल लैंग्वेज में कहते हैं ईश्वर, पार्वती जी को वही गौर कर देते हैं, इसलिए हम कहते हैं ईश्वर गौर की सवारी निकालते हैं। ईश्वर मतलब शिव जी। कहते हैं महाशिवरात्रि के दिन शिव और पार्वती की शादी हुई थी। गणगौर के दिन पार्वती जी का मुकलावा हुआ था। मुकलावा समझते हो, गोना, पहली बार अपने ससुराल आए। तो जब ये ईसर और गौर की सवारी निकलती है गणगौर वाले दिन, तो पहले राजतंत्रों के टाइम में ऐसा माना जाता था कि यदि कोई गणगौर की सवारी लूट ले तो ये अपने आप में शक्ति प्रदर्शन था। और कारण भी था कि मां पार्वती की जो मूर्ति ले जा रहे होते उसके बहुत सारे गहने पहने हुए होते, तो आप गहने लूट के लाओगे। तो कहते हैं गणगौर की सवारी जैसलमेर में निकल रही थी, बीकानेर वालों ने उसको लूटने की कोशिश की। बीकानेर वालों के गौर तो आता ही नहीं, खाली ईसर ईसर आता आया, तो ईसर लेके चले गए। शिव जी का मग क्या तो लाए भांग धतूरे का उसका, लाते तो पार्वती लाते तो कम से कम गहने तो आते, पर जैसलमेर वालों को उस दिन बिगन पड़ गया, जैसलमेर वाले उस दिन निकाल नहीं पाए। तो जैसलमेर वाले दिन फिर तृतीया को निकली नहीं तो वो चतुर्थी के दिन निकालते हैं। और चूंकि ईसर को बीकानेर वाले ले गए तो आज भी केवल गवर की सवारी निकलती है। गवर का दो या गौर का दो एक ही बात है। तो कोई पूछे कि जैसलमेर में गणगौर की सवारी कब निकाली जाती है, तो चतुर्थी के दिन निकाली जाती है। क्या उसमें गण और गौर दोनों होते हैं? तो आप कहना नहीं सर, गण नहीं होता, उसमें गौर होता है। गण ईसर शिव को बीकानेर वाले लूट के ले गए। नाथद्वारा में थोड़ा सा और अलग कंसेप्ट है। नाथद्वारा में पंचमी के दिन मंदिर में गुलाबी रंग की चुनड़ियां उड़ाते हैं, इसलिए इसको गुलाबी गणगौर भी बोलते हैं, और चुनड़ी चढ़ाते हैं इसलिए इसको चुनड़ी गणगौर भी कहते हैं। मुझे याद है एक बार किसी एग्जाम में क्वेश्चन था कि गुलाबी गणगौर कहां मनाई जाती है, तो नाथद्वारा। अब कोई पूछ ले कब मनाई जाती है, तो चैत्र शुक्ल पंचमी है। सब गणगौर की बात है, तृतीया को, चतुर्थी को, पंचमी को, सब गणगौर का ही चल रहा है अपने आप में। चतुर्थी को जैसलमेर में, पंचमी को नाथद्वारा में, गुलाबी गणगौर कर दो या चुनड़ी गणगौर कर दो। नवरात्रे चल रहे हैं इसलिए अष्टमी आनी जरूरी है। उन नवरात्रों में दुर्गा अष्टमी आती है। यहां हमने कहा कि हम तो एक पेड़ की पूजा करेंगे, अशोक के पेड़ की पूजा करेंगे, इसलिए हमने इसको अशोक अष्टमी कह दिया।
अशोक अष्टमी होती है, इस दिन अशोक के पेड़ की पूजा कर ली जाती है, और कोई बात नहीं। नवमी उनमें तो आती है आपके दशहरा, इनमें आती है रामनवमी, भगवान राम का जन्म रामनवमी आती है। उसमें राम जी रावण को मारते हैं उन नवरात्रों के लास्ट में, इन नवरात्रों के लास्ट में राम जी पैदा होते हैं। राम जी का बर्थडे आएगा तो पास में बालाजी का बर्थडे आएगा। बालाजी ने कहा मैं राम जी से ज्यादा दूर थोड़ी रहूं, ये हनुमान जयंती है। हनुमान जी महाराज के जहां जहां मेले होंगे, मंदिर होंगे वहां मेले लगेंगे। हम कहेंगे साहब दो जगह तो बड़े लगेंगे ही, एक तो चूरू में जगह पड़ती है सालासर, एक दौसा में जगह पड़ती है मेहंदीपुर, तो दो बड़े मेले हैं, सालासर चूरू और मेहंदीपुर दौसा। एक बात थोड़ी सी याद और रख लेना कि बाकी सब जगह हनुमान जी क्लीन सेव है, एक सालासर के अंदर हनुमान जी की दाढ़ी मूछ है। तो कोई पूछे कि दाढ़ी मूछ वाले बालाजी कहां पर है, दाढ़ी मूछ वाले हनुमान जी कहां पर है, तो वो आपके सालासर के अंदर है। यहाँ मिला नहीं होगा टाइम दाढ़ी वाड़ी करने का, फिर बंदे को किसी ने कह दिया होगा कि यार कूल लगते हो आप तो, तो कहा यहाँ पर ऐसा ही रख लेते। चलो बाकी वाले त्योहार अपने कल पढ़ते हैं, इतने तक याद करना आप, चैत्र तक के सारे याद कर लेना, आगे तो है ही नहीं, गणगौर निकल गई, त्योहार खत्म हो गए। अब तीज त्योहार हम बावड़ी लेडू भी गणगौर। Thank you. हाँ जी, तो अपने त्योहार पढ़ रहे थे, मैं पुराने वाले के एक बार फिर rivision करा दूं जल्दी से, आप टाइम देखना, भले पांच मिनट भी नहीं लगेंगे तीन क्लासों के rivision में। कि श्रावण शुक्ल तृतीया को छोटी तीज सबसे अच्छी जयपुर में, पति पत्नी और प्रकृति प्रेम का त्योहार, सिंजारे गिफ्ट आते हैं, लहरिया ओढ़नी होती है। पूर्णिमा को रक्षाबंधन, नारियल पूर्णिमा, श्रवण कुमार की पूजा। भाद्रपद का कृष्ण पक्ष, तृतीया को बड़ी तीज, बूढ़ी तीज, कजली तीज, सातुड़ी तीज, बूंदी में सबसे अच्छी। छठ को ऊब छठ और हल छठ, और हल की पूजा की जाती है, बलराम जयंती होती है वो। अष्टमी को कृष्ण जन्माष्टमी, नवमी को गोगा नवमी, हल को नौ गांठ वाली राखी बांधो, ददरेवा चूरू और गोगामेड़ी हनुमानगढ़ में मेले। बारस को बच बारस, बछड़े की पूजा, चाकू का प्रयोग नहीं। अमावस्या को सती अमावस्या, झुंझुनू में रानी सती का मेला, उनका वास्तव में नाम नारायणी देवी था, पति का नाम तनमन दास अगर, तन धन दास अग्रवाल था, और दादी सती भी उनको कहा जाता है। द्वितीया को बाद में भाद्रपद शुक्ल द्वितीया को बाबरी बीज या रामदेव जयंती, रोणीचा या रामदेव राम में मेला, द्वितीया से एकादशी तक चलता है, मारवाड़ का कुंभ कहलाता है। चतुर्थी को गणेश चतुर्थी, शिव चतुर्थी, कलंक चतुर्थी, चतरा चौथ, त्रिनेत्र गणेश मेला रणथंभौर, चुंगी तीर्थ का मेला जैसलमेर के अंदर। पंचमी को ऋषि पंचमी, सप्तऋषि की पूजा, माहेश्वरी समाज का रक्षाबंधन, भोजन थाली मेला कामा, हरिराम जी महाराज का मेला जोरडा नागौर। अष्टमी को राधाष्टमी, निम्बार्क संप्रदाय का मेला सलेमाबाद। दसवीं को अपने तेजा दशमी और खेजड़ली वृक्ष मेला। एकादशी को जल झूलनी एकादशी और देव झूलनी एकादशी, और चतुर्दशी को अनंत चतुर्दशी, गणेश जी की मूर्ति, मूर्तियों का विसर्जन, और पूर्णिमा से श्राद्ध, सोलह श्राद्ध, सांझी की पूजा, गोबर और मिट्टी की सांझियां, नाथद्वारा में केले की सांझी, मत्स्येंद्रनाथ मंदिर को सांझी का मंदिर कहा जाता है, और थम्बुड़ा व्रत अंतिम दिन किया जाता है। जैसे नवरात्रि खत्म होते हैं अगले दिन से, सॉरी श्राद्ध खत्म होते हैं अगले दिन से नवरात्रि शुरू हो जाएंगे, शारदीय नवरात्रि। अष्टमी को दुर्गाष्टमी या होमाष्टमी, दसवीं को विजयदशमी दशहरा कोटा मैसूर में सबसे अच्छे, खेजड़ी और हथियारों की पूजा कर लो आप, लीलटांस पक्षी के दर्शन कर लो, कन्हैयालाल सेठिया की कविता का नाम है लीलटांस। शरद पूर्णिमा, रास पूर्णिमा, मारवाड़ महोत्सव रास या मांड महोत्सव जोधपुर में, मीरा महोत्सव आपके इधर चित्तौड़ में। कार्तिक की चतुर्थी को करवा चौथ पति की लंबी उम्र की कामना के लिए, अष्टमी को अहोई अष्टमी संतान की लंबी उम्र की कामना के लिए, पांच लगातार धनतेरस, धन्वंतरी जयंती, रूप चतुर्दशी और अमावस्या को दिवाली, भगवान महावीर और आपके दयानंद सरस्वती का निर्माण दिवस है। फिर गोवर्धन पूजा, अन्नकूट महोत्सव नाथद्वारा में भील जनजाति भाग लेती है। द्वितीय को यम द्वितीय भाई दूज, अष्टमी को गोपाष्टमी, नवमी को आंवला नवमी, अक्षय नवमी, एकादशी को देवउठनी ग्यारस या प्रबोधिनी ग्यारस या तुलसी ग्यारस। पुष्कर वाला मेला शुरू हो जाता है सत्यनारायण पूर्णिमा पूर्णिमा को पुष्कर में मेला, कोलायत में मेला, चंद्रभागा मेला, रामेश्वरम मेला जहाँ तीन नदियां चंबल, बनास और सीप मिलती है, चंद्रभागा मेला। हाड़ौती का सुरंगा मेला है, मालवी नस्ल के पशुओं की खरीद बिक्री करते हैं। कोलायत में कपिल मुनि का आश्रम है, संघ के दर्शन दिया था इन्होंने। और फिर उधर हम पढ़ते हैं तब पुष्कर को तो खूब सारे कोंकण तीर्थ कहते हैं, तीर्थराज कहते हैं, तीर्थों का मामा कहते हैं, बावन घाट है, ब्रह्मा जी का मंदिर है, गायत्री का मंदिर है, सावित्री का मंदिर है, रंगनाथ मंदिर है, वराह मंदिर है, तीर्थों का भांजा मचकुंड है, वहां शेर शिकार गुरुद्वारा है, तीर्थों की नानी देवयानी है जो अपने सांबर जयपुर के अंदर एक जगह पड़ती है। फिर उसके बाद लगातार दो महीने मिंगसर और पौ में कोई त्योहार नहीं आते। माघ की चतुर्थी को हम पढ़ रहे थे कि तिल चतुर्थी है, संकट हरण चतुर्थी है, चौथ का बरवाड़ा में मेला लगता है, एकादशी को षटतिला एकादशी, अमावस्या को मौनी अमावस्या है, कुंभ मेले का शाही स्नान है, एकम से गुप्त नवरात्रि शुरू हो जाएंगे। एकम के बाद में आपके पंचमी को बसंत पंचमी आ जाएगी, सरस्वती जयंती है, गार्गी पुरस्कार दिया जाएगा लड़कियों को। उसके बाद में आपकी पूर्णिमा को गणेश्वर मेला नवा टापरा गांव में, आपके ये तीन माही, सोम और जाखम तीन नदियां मिलती है आके, मावजी महाराज ने स्थापित किया था इसको। वागड़ का पुष्कर है और आदिवासियों का कुंभ कहलाता है, खंडित शिवलिंग की पूजा होती है। फाल्गुन की त्रयोदशी को महाशिवरात्रि है, शिवाड़ सवाई माधोपुर में घुष्मेश्वर महादेव है, द्वितीय को फुलेरा दूज है, पूर्णिमा को होली है, कोड़ामार होली बिनाय में, लठमार होली महावीर जी में, पत्थरमार होली अपने बाड़मेर में, इलोजी की बारात बाड़मेर में, बादशाह की सवारी टोडरमल की सवारी ब्यावर में, कोटा में नाहन सांगोद में, जन्म मरण परण का त्यौहार जयपुर में, पहली सहकारी समिति बिनाय में 1904 में। उसके बाद चैत्र की कृष्ण एकम को दुलंडी आई जाती है, अष्टमी को आ जाता है आपका शीतलाष्टमी, चाकसू में गधों का मेला होता है, बासोड़ा कहते हैं अपनी लोकल लैंग्वेज के अंदर। एकादशी को जौहर मेला होता है चित्तौड़ में। एकम से नया साल शुरू, बसंत के नवरात्रे शुरू, तृतीया को गणगौर, अंतिम त्योहार, सबसे अधिक लोकगीतों वाला त्योहार जयपुर उदयपुर में फेमस है। उदयपुर के अंदर आपके जमस्टोड वर्णन करके गया था इसका, अच्छा पति चाहिए और अच्छी भाभी चाहिए। चतुर्थी के दिन जैसलमेर में केवल गवर की सवारी निकाल लो। पंचमी को नाथद्वारा में गुलाबी गणगौर या चुनड़ी गणगौर कहलाती है। नवमी को रामनवमी आती है और पूर्णिमा को हनुमान जयंती होती है, जिस दिन आपके सालासर चूरू और मेहंदीपुर दौसा के अंदर मेले लगते हैं। चलो अब इसे आगे बढ़ते हैं अपने। अगला महीना आ गया वैशाख।
गणगौर का त्यौहार महिलाओं का सबसे बड़ा त्यौहार। मेवाड़ में राणा जी हुआ करते थे राज सिंह जी। राज सिंह जी की कोई एक रानी थी, वो उनसे नाराज हो गई गणगौर पे, और नाराज होकर उसने गणगौर नहीं मनाई। राज सिंह जी ने भी रानी को मनाने का कोई प्रयास नहीं किया। गणगौर निकल गई तब रानी के और राज सिंह जी के बीच में समझौता हुआ। राज सिंह जी ने रानी को कहा, रानी ने सॉरी राज सिंह जी को कहा कि देखो थोड़े दिन पहले समझौते कर लेते आप तो मैं गणगौर तो मनाती, महिलाओं का एक ही तो सबसे बड़ा त्योहार है गणगौर, मेरे तो वो भी नहीं मना पाई आपकी नाराजगी के चक्कर में, और अब बारह महीने के बाद गणगौर वापस आएगी। राज सिंह जी ने कहा कब आई थी गणगौर? अभी तो तीज को निकली है, चैत वाली शुक्ल पक्ष की तीज को। राज सिंह जी हंस के बोले कि तीज तो हर महीने में आती है, अब मना लो। उसने कहा ऐसे थोड़ी होता है, हर महीने की तीज को कैसे मनाई जाए, ये तो चैत की जो चानन तीज आती है उसी को मनाई जाती है। और फिर बाकी महिलाएं तो मनाई चैत की चानन तीज को, और मुझे कह रही हो कभी मना लू। राज सिंह जी ने कहा अभी पंद्रह दिन बाद और तीज आ जाएगी, वैशाखी कृष्ण पक्ष में तीज आ जाएगी, इसको मना लेना आपने तो, और तुम अकेले नहीं मनाओगी, पूरा मेवाड़ वापस मना लेगा। और राज सिंह जी ने घोषणा करवाई कि भाई वापस एक बार हम गणगौर और मनाएंगे, वैशाखी कृष्ण तृतीया को और मनाएंगे। लोगों का साहब ऐसे थोड़ी होता है, गणगौर तो निकल गई चैत वाली तीज को मना लिया हमने। राज सिंह जी ने कहा मैं कह रहा हूं ना, अपनी स्वीट आर्ट को मनानी है तो सब मनाएंगे, बाकी वाले लोग भी मनाएंगे। वापस गणगौर मनवा दी गई, दोबारा गणगौर मनवा दी गई। हम कहते हैं धींगा गौर कहते हैं इसको, धींगा गवर। गवर मतलब तो गणगौर, धींगा मतलब मारवाड़ी भाषा का शब्द है धिंगाणो, धिंगाणा मतलब जबरदस्ती, जबरदस्ती गणगौर मनवा दी, इसलिए धींगा गवर कहा जाता है। कहा जाता है वो जो रानी थी वो जोधपुर की थी, इसलिए मेला जोधपुर में ज्यादा फेमस हुआ, बाकी उदयपुर के अंदर भी मनाई जाती है। तो मेला कहां पर लगता है? तो मेला जोधपुर के अंदर, ये ध्यान रहे। यदि ये धींगा गौर नहीं आती तो कृष्ण पक्ष के वैशाख में कोई त्योहार आता ही नहीं, पर गणगौर के पंद्रह दिन बाद मेवाड़ में जबरदस्ती गणगौर मना दी गई, इसलिए धींगा गौर बोलते हैं उसको। जोधपुर में मेला लगता है, उदयपुर में भी मनाई जाती है। बस इतना याद रखना है, और कृष्ण पक्ष में कुछ भी नहीं होता है। अब गणगौर के पंद्रह दिन बाद धींगा गौर, धींगा गौर के पंद्रह दिन बाद आखा तीज। वैशाख की शुक्ल पक्ष की जो तृतीया है वो आखा तीज है। मैंने कल ही आपको बताया था कि मारवाड़ी में आखा मतलब पूरो, मतलब अक्षय। कल ही मैं बता रहा था आपको, जो आंवले वाली बात बता रहा था। तीज मतलब तृतीया, अक्षय तृतीया है। दो बातें मैं पहले बता चुका था कि बीकानेर का स्थापना दिवस होता है, इसलिए आखा तीज पर बीकानेर में पतंगे उड़ाई जाती है। ये बात मैंने आपको बता दी थी पहले। शादियों का अबुझ सावा है, बिना पंडित जी से पूछे ब्याह कर लो।
पहले अक्सर किसान जो है एक तरीके से उनकी खेती की शुरुआत करने का दिन था, हड़ौती करके आया करते थे आखा तीज वाले दिन। पता चलता था मौसम कैसा रहेगा कैसा नहीं रहेगा। वही बात है जी, त्योहार फसल से जुड़ा हुआ है कहीं ना कहीं, तो किसान बड़े जोर शोर से इन त्योहारों को मनाया करते थे। राजतंत्र के टाइम में दशहरे के साथ एक और त्योहार जो बड़े जोर शोर से मनाया जाता वो आखा तीज था, क्योंकि जनता की पूरी इकोनॉमी फसलों पर टिकी हुई थी, फसलों का त्योहार था ये आखा तीज का दो, अक्षय तृतीया का दो, इतना याद रखना। अब वैसे याद रखना, चैत की शुक्ल पक्ष की तृतीया गणगौर, पंद्रह दिन बाद वैशाख की कृष्ण पक्ष की तृतीया धींगा गणगौर, पंद्रह दिन बाद वैशाख की शुक्ल पक्ष की तृतीया आखा तीज। और कुछ याद नहीं करना। बाल विवाह होते हैं, खूब सारे बाल विवाह होते हैं इस दिन। इसके बाद आ जाओ शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा, इसका बड़ा महत्व है भाई। इसे हम बुद्ध पूर्णिमा कहते हैं, एक नाम और इसका पीपल पूर्णिमा भी कहते हैं। बुद्ध पूर्णिमा या पीपल पूर्णिमा कहा जाता है। भगवान बुद्ध का जन्म बुद्ध पूर्णिमा को हुआ था। भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति बुद्ध पूर्णिमा को हुई थी। भगवान बुद्ध को मृत्यु बुद्ध पूर्णिमा को हुई थी। या मैं इसको यूं बोलूं कि भगवान बुद्ध का जन्म, मृत्यु और ज्ञान की प्राप्ति वैशाख पूर्णिमा को हुई थी, इसलिए इसका नाम बुद्ध पूर्णिमा पड़ गया। इसलिए बौद्धों के ले दे के एक ही त्योहार है बुद्ध पूर्णिमा। अब जब एंशिएंट पढ़ोगे तब आप और पढ़ोगे कि भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति पीपल के पेड़ के नीचे हुई थी, इसलिए पीपल पूर्णिमा है। वैसे तो बौद्धों का बहुत बड़ा त्योहार है, पर हम कहते हैं साहब हिंदुओं ने तो खुद कहा कि भगवान बुद्ध अलग नहीं है, ये तो हमारे भगवान विष्णु के नवे अवतार है, हम तो खुद पूजा करेंगे, बुद्ध की नहीं तो हम पीपल की कर लेंगे। इस दिन पीपल की पूजा की जाती है। वैसे भी पीपल के पेड़ को बहुत महत्वपूर्ण माना गया। भगवान कृष्ण जब गीता का उपदेश देते हैं अर्जुन को तो कहते हैं कि यदि अर्जुन तुम मुझे पेड़ समझते हो तो पेड़ों में मैं पीपल हूं। पीपल गांव में लगाए भी जाते थे, पीपल की पूजा भी की जाती है। अभी भी हम देखते हैं कि गांव के अंदर लड़कियां सुबह जल्दी जल्दी उठती है, वैशाख के महीने में पीपल के अंदर पानी डाल के आती है। गांव में बोलते हैं पीपल सिंचाई। क्यों सिंचे जाए भाई पीपल? वही जिस प्रकार पेड़ों में सर्वश्रेष्ठ पेड़ पीपल होता है, उसी प्रकार सर्वश्रेष्ठ पति मिले। टारगेट एक ही है, टारगेट चेंज नहीं हो रहा है कोई भी किसी भी प्रकार से। वो मेरे एक रूममेट है, वो अक्सर एक वो सुनाते हैं, अपनी एक कोई बात सुनाते हैं कि उनके पापा फौज में हैं, थे फौज में, रिटायर हो गए बाद में, तो अब तो रिटायर्ड है, तो कि फौज में थे तब एक बार कोई छुट्टी आए हुए, मेरे वो रूममेट छोटे ही थे तब स्कूल जाया करते थे। एक दिन पड़ोसियों की शिकायत आई कि आपके बच्चे ने क्रिकेट खेलते टाइम हमारे बच्चे के सिर में बेट मार दिया। फौजी साहब को गुस्सा है, फौजी साहब ने कहा यार बदतमीज, लड़ाई करके आता है इस प्रकार से। तो।
उस दिन तो चलो कोई बात नहीं, दो चार दिन बाद वापस शिकायत आई स्कूल से कि टीचर्स के सामने बोलता है। फौज साहब को और गुस्सा है, फौज साहब ने कहा डिसिप्लिन नहीं तोड़ सकते आप, ऐसे सामने बोलने का नहीं काम नहीं कर सकते। फौज साहब ने पिटाई कर दी, तो रोए। फिर फौज साहब ने डायलॉग सुनाए, क्या बदमाश इतनी बदमाशियां करता है, तेरे लिए भी कोई पीपल पूजती होगी कहीं बैठी, उस बापड़ी को क्या पता कि आगे आंकड़ा है। तो लड़कियों आगे आंकड़े हैं सारे के सारे, भले पीपल पूजे जाएं भले नहीं पूजे जाएं, पर फिर भी अपने याद रखिए पीपल की पूजा कब की जाती है, तो वैशाख की जो पूर्णिमा आती है इसको पीपल की पूजा की जाती है। कार्तिक वाली पूर्णिमा और वैशाख वाली पूर्णिमा दोनों वैसे भी बहुत महत्वपूर्ण है, दोनों पर मेले लगते हैं, खूब सारे मेले लगते हैं। कार्तिक पूर्णिमा पे मैंने चार मेले बताए थे, मैं वैशाख पूर्णिमा पे भी आपको बताता हूँ खूब सारे मेले। कौन कौन से मेले देखो, अभी बात करते हैं अपने कौन कौन से मेले देखो। एक मेला लगता है बाणगंगा मेला, जयपुर में एक जगह पड़ती है विराटनगर, यहां पर यह मेला लगता है बाणगंगा मेला। एक मेला लगता है गोमती सागर, झालरापाटन। आप याद करो कार्तिक वाली पूर्णिमा का जो मेला था झालरापाटन के अंदर, उस मेले को हम पढ़ रहे थे चंद्रभागा मेला, पशु मेला था, मालवी नस्ल के पशुओं की खरीद बिक्री की जाती है। मैं कहूंगा सेम बात यहां पर, यह भी एक कैटल फेयर है, एक पशु मेला है, और इसमें भी मालवी नस्ल के पशु ही होते हैं भाई, मालवी ब्रीड जो होती है उसी के पशु होते हैं इसके अंदर। एक मेला है मातृकुंडिया मेला। मुझे लगता है मैं जैसे मातृकुंडिया लिख रहा हूं आपके दिमाग में कुछ बातें आ रही होगी। यहाँ सर ये बात हमने पहले भी पढ़ी थी कि चित्तौड़गढ़ के अंदर एक जगह है मातृकुंडिया, हम पढ़ रहे थे कि जहां से एक ही आंदोलन शुरू हुआ था, और हम कह रहे थे कि मातृकुंडिया को राजस्थान का हरिद्वार कहा जाता है। ये बात शायद मैंने वहां भी बताई थी आपको कि राजस्थान का हरिद्वार है, मातृकुंडिया कहा जाता है। एक मेला लगता है नक्की झील मेला। आप में ज्यादातर साथी जानते होंगे कि नक्की झील कहां पर है, जहां पर नक्की झील है वहीं पर नक्की झील मेला लगेगा, और ये नक्की झील मेला लगता है अपना माउंट आबू, और माउंट आबू कहां पे, तो सिरोही में। एक मेला इस दिन लगता है गौतमेश्वर मेला। गौतमेश्वर मेला लगता है प्रतापगढ़ के अंदर एक जगह पड़ती है अरनोद, वहां पर ये मेला लगता है। पांच मेले याद रखना भाई, बाणगंगा मेला विराटनगर जयपुर, गोमती सागर मेला झालरापाटन एक पशु मेला है, मालवी नस्ल के पशुओं की खरीद बिक्री होती है, कैटल फेयर है। मातृकुंडिया मेला चित्तौड़ में, इसे राजस्थान का हरिद्वार कहा जाता है। नक्की झील मेला माउंट आबू के अंदर, और गौतमेश्वर मेला अरनौद। गोमती सागर और गौतमेश्वर तो अलग अलग चीजें हैं, अलग अलग याद रखना ना, कहीं कंफ्यूज मत हो जाना इसके अंदर। बाणगंगा वाली कहानी जहां तक मुझे याद है मैं सुना चुका हूं आपको, मैंने बताई भी थी आपको बातें कि विराटनगर में राजा विराट राज किया करते थे महाभारत काल में, और राजा विराट के पास में अज्ञातवास बिताया था पांडवों ने अपना, पांडव अपना अज्ञातवास बिताने के लिए यहाँ पर आए थे। और फिर मैंने संभवतः आपको कहानी बताई होगी कि पांडव जब अपना अज्ञातवास यहाँ पर काट रहे थे उन दिनों के अंदर, और गुरु द्रोणाचार्य को इस बात का पता चला कि यार पांडव आजकल वहां पर विराटनगर में रह रहे हैं, और ऐसी बात थी कि यदि अज्ञातवास में कोई पांडवों को पहचान लेगा तो उनको फिर से बारह वर्ष का वनवास और एक वर्ष का अज्ञातवास काटना पड़ेगा। द्रोणाचार्य ने कहा उनको, आपके कौरवों को कहा कि आजकल पांडव वहां पर छिपे हुए हैं। और फिर हमने ऐसी कई कहानियां पढ़ी थी कि सुनाई थी मैंने आपको कि शायद मेरे जहां तक याद आता है मैंने ऐसा कुछ बताया था आपको जब जनपद पढ़ा रहा था। चलो मैं वापस बता दूं जो बात है मोटी मोटी सी। और द्रोणाचार्य ने कौरवों को कहा कि भाई वहां पर रह रहे हैं, और तो दुर्योधन ने कहा भाई उनको बाहर निकालने का तरीका क्या हो, और कहा गया कि भाई अपने तो आक्रमण किया जाए यहाँ पे, और आक्रमण करके इनकी गायें चुरा ली जाए, सच्चा क्षत्रिय होगा तो गायों को बचाने के लिए पक्का बाहर आएगा। कहते राजा विराट उस दिन शिकार करने के लिए बाहर गए हुए थे, युधिष्ठिर भी बाहर गया हुआ था, और कौरव अचानक आक्रमण करते हैं। राजकुमार उत्तर जो कि राजा विराट के बेटे थे, उनको जब आगे सूचना मिली कि अपनी गायें चुरा कर लेके जा रहे हैं, वो लड़ने के लिए तैयार होते हैं, लड़ने के लिए जाते हैं। अर्जुन जो कि बृहन्नला नपुंसक बनकर राजकुमार उत्तर की बहन उत्तरा को डांस सिखाया करता था, वो सारथी बनता है उनका। और कहते हैं कि जब उत्तर से लड़ाई नहीं हो पाती है तो अर्जुन उनको उत्तर को कहते हैं भाई मैं तुम्हारी जगह लड़ लूंगा, तुम चिंता मत करो, तुम यहाँ बैठे रहो। और वो बताते हैं उनको कि मैं अर्जुन हूँ। कहते हैं अर्जुन जब विराटनगर में घुस रहे थे तब अपना गांडीव धनुष जो था वो एक पेड़ पर टांग के आए थे, उस पेड़ से वो अपना धनुष वापस उतारते हैं। और जब उन्होंने धनुष वहां पर रखा था तब उन्होंने कहा था कि हे धनुष देवता, मैं जब भी तुम्हें चलाऊंगा दोबारा तो मैं गंगा के अंदर तुम्हें पवित्र करके चलाऊंगा, लेकिन अब यहाँ गंगा कहाँ से लाते? तो कहते अर्जुन ने गांडीव हाथ में लिया, सबसे पहला तीर उन्होंने धरती में मारा, उस बाण से उन्होंने पानी निकाल दिया, इसलिए उस नदी का नाम है बाण गंगा, कि वहां पे गंगा निकल के आ गई थी। उन्होंने अपना धनुष धोया और उसके बाद में उन्होंने कौरवों को धो दिया, ढंग से लड़े थे, कौरवों को वहां से भगा दिया था। वो तो घटना भी है कि उन्होंने पहला जो तीर मारा था द्रोणाचार्य के पैर में मारा था, और द्रोणाचार्य के पैरों में जैसे तीर गया, द्रोणाचार्य ने कहा कि अर्जुन है सामने। कौरवों ने कहा तुम्हें क्या पता अर्जुन है? उनका यार नोट्स मेरे वाले ही हैं, मेरे वाले नोट्स में से आ रही है सब चीजें, और अब देख लेना अगला जो तीर है भीष्म पितामह के चरणों में आएगा। तो भीष्म ने कहा आ गया, मेरे तो खुद के ही आ गया। द्रोणाचार्य ने कहा कि अर्जुन मुझे गुरु को और भीष्म पितामह अपने परिवार के प्रथम पुरुष को नमन कर रहा है, बाणों में ती-, ती-, पैरों में बाण मारकर कि आज्ञा दीजिए कि युद्ध शुरू करूं। अर्जुन लड़ा और उसने कहता है वहां से भगा दिया था। कहते वो भागते समय द्रोणाचार्य को वहां पर पकड़ लेता है। द्रोणाचार्य ने कहा कि अर्जुन अब मतलब क्या निकला, क्योंकि हमने तेरे को छठ के दिन देख लिया है, जबकि ऐसा कहा जाता है कि भाई उस दिन उनका अज्ञातवास चौदस को खत्म होना था, जबकि वो युद्ध छठ के दिन ही हो गया था। ऐसी बातें हैं। और अर्जुन ने कहा कि गुरु द्रोण नहीं, मैं आपको मार दूंगा, वरना आपको लिखना पड़ेगा यहाँ पे कि मेरे को आपने छठ के दिन नहीं देखा, चौदस के दिन ही देखा है। गुरु द्रोण ने वचन दिया कि ठीक है, मेरे से कोई पूछेगा तो मैं यही कहूंगा, जान तो बख्श दूं। उसके कुछ दिनों बाद जब अज्ञातवास कंप्लीट हुआ, एक तो उस घटना के बाद जैसे ही अर्जुन वापस आया, राजकुमार उत्तर ने बताया अपने पिता को कि ये अर्जुन है, तो उन्होंने अपनी बेटी उत्तरा की शादी उसके साथ करनी चाहिए, लेकिन अर्जुन ने इसके लिए मना कर दिया और अपने बेटे अभिमन्यु के साथ शादी करवाई उत्तरा की, और उत्तरा के गर्भ से बाद में परीक्षित पैदा हुए, जो महाभारत के बाद में सम्राट बने थे। अर्जुन और पांडव जब वापस दुर्योधन के दरबार में पहुंचे और दुर्योधन ने हंस के कहा कि अर्जुन युधिष्ठिर, अब यहाँ आने का क्या मतलब हुआ, हमने पांडवों में से अर्जुन को छठ के दिन ही विराट नगर के उस युद्ध के अंदर देख लिया था, तो अब तुम्हें वापस बारह वर्ष का वनवास और एक वर्ष का अज्ञातवास काटना पड़ेगा। युधिष्ठिर ने और अर्जुन ने पांडवों ने पूछा कि किसने देखा, कौन गवाही देगा इस बात की कि अर्जुन को देख लिया गया था? क्या गुरु द्रोण बता देंगे। गुरु द्रोण से पूछा कि बताओ गुरु द्रोण कब देखा था? और गुरु द्रोण ने कहा कि यार मैंने तो चौदस के दिन देखा था, छठ के दिन नहीं देखा था। इसलिए गांव में अभी भी एक कहावत है, अक्सर कोई आदमी ज्यादा बातें करेगी, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, मैंने इतने लोगों को ठोक दिया था, उनको पीट दिया था, मैं इससे नहीं डरता, उससे नहीं डरता। तो गांव में कोई बूढ़े बैठे बैठे कह देते यार चुप रह रे, कौन सी छठ की चौदस कर दी, तू कौन सी छठ की चौदस कर देता है। मैंने एक बार दादू जी से पूछा कि आप ये अक्सर डायलॉग बोलते रहते हो कि कौन छठ की चौदस कर दे, तो किसने की, किसी ने की भी थी क्या छठ की चौदस? तो वापस कर दे अर्जन करी अर्जन। तब उन्होंने कहानी सुनाई भाई इस प्रकार से अर्जुन को कहा जाता है कि वो छठ के दिन दिख गया था, पर उसने द्रोणाचार्य से लिखवा लिया था कि नहीं आज चौदस है, तो छठ की चौदस खाली अर्जुन कर सकता है और किसी के बस की बात नहीं है। और एक बात मैं बताऊं, बुद्ध पूर्णिमा, भगवान बुद्ध वह व्यक्ति जिन्होंने इस संसार को अहिंसा का सर्वप्रथम सिद्धांत दिया था। आज भी हमारे माननीय प्रधानमंत्री जहां कहीं जाते हैं वहां कहते हैं कि भारत वह देश है जिसने युद्ध नहीं दिया है, बुद्ध दिया है। लेकिन जब हमने पोखरण में सबसे पहले परमाणु विस्फोट किए थे तो वो बुद्ध पूर्णिमा के दिन हमने परमाणु विस्फोट किए थे, इसलिए उस परमाणु का नाम हमने रखा था बुद्धा स्माइल, या स्माइलिंग बुद्धा उसका नाम रखा था, मुस्कुराते हुए बुद्ध नाम रखा था। मुझे लगता है यार कितनी विडंबना है कि हमने जिस व्यक्ति ने पूरी जिंदगी शांति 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 का नारा दिया, उस व्यक्ति के जन्म के दिन पर हमने बम फोड़ दिया था।
और हमने बुद्ध पूर्णिमा के दिन हमारा बम फोड़ा और नाम और उस आदमी के नाम पर रखा, हमने स्माइलिंग बुद्धा रख लिया था। ऐसा कैसे यार, ये तो विडंबना है, ये तो कॉन्ट्राडिक्शन है अपने आप में। पर फिर प्रातः स्मरणीय एपीजे अब्दुल कलाम साहब याद आते हैं, जिनसे एक बार इंटरव्यू में पूछा गया कि अब भारत ने परमाणु बना लिया है, पाकिस्तान परमाणु बना रहा है, आपको नहीं लगता कि इससे साउथ ईस्ट एशिया का जो शक्ति, शक्ति संतुलन है वो गड़बड़ा जाएगा? इस प्रकार यदि सभी देशों के पास परमाणु होंगे, यदि कभी युद्ध हुआ तो मानवीय संघार ज्यादा हो जाएगा इसमें। कलाम साहब अपनी चिर परिचित मुस्कान के अंदर बोले कि नहीं, परमाणु शांति का हथियार है, वेपन ऑफ पीस। जब तक हमारे पास में परमाणु रहेगा कोई भी देश जल्दी से आक्रमण की हिम्मत नहीं जुटा पाएगा, क्योंकि डर रहेगा सबको कि परमाणु फेंक दिया जाएगा। फिर उससे जुड़ी हुई एक घटना और मुझे याद आती है, कितनी सच्ची कितनी झूठी भगवान जाने, पर ऐसा कहा जाता है कि 1999 वाला जो वॉर था, कारगिल वॉर था, उसमें जब पाकिस्तान हार रहा था तो पाकिस्तान ने अमेरिका को कहा कि भारत को कहे कि सीज फायर कर दे, भारत को कहे कि युद्ध रोक दिया जाए, वरना हम परमाणु फेंक देंगे, क्योंकि तब तक पाकिस्तान भी दावा कर रहा था कि उनके पास परमाणु है। अमेरिका वालों ने, वाजपेयी अपने यहाँ पर प्रधानमंत्री हुआ करते थे, वाजपेयी कहा कि वाजपेयी जी युद्ध रोक दो वरना पाकिस्तान धमकी दे रहा है कि वो परमाणु फेंक देगा। वाजपेयी जी ने अपनी चिर परिचित उस शैली के अंदर धीरे धीरे बोलते हुए कहा होगा कि पाकिस्तान को कहे कि परमाणु फेंक दिया जाए, मैं चौथाई भारत को खत्म समझ चुका हूं, यदि पाकिस्तान बम फेंकेगा तो एक चौथाई भारत तो खत्म हो जाएगा, पर पाकिस्तान को यह भी समझा देना कि फिर कल दुनिया के नक्शे में पाकिस्तान बचेगा ही नहीं, कि हम तो इतना बड़ा देश है कि परमाणु भी फेंकेगा तो हम एक चौथाई नष्ट होंगे, पर हमने वापस फेंक दिया तो पाकिस्तान तो दुनिया के नक्शे में नहीं रहेगा, कल खत्म ही हो जाएगा। ये भी एक बड़ी बात है कि वो मैन टू मैन फाइट ही रह गई थी, परमाणु वगैरह का इस्तेमाल उसके अंदर नहीं हो पाया था, क्योंकि सबको लगता है कि यार ये भी इस्तेमाल कर लेगा वो भी इस्तेमाल कर लेगा, तो वो भी याद रहेगा। स्माइलिंग बुद्धा नाम का बम बनाया हमने। तो ये बुद्ध पूर्णिमा का दो या आपने आप इसको पीपल पूर्णिमा का दो, मैं तमाम बातें बताई आपको याद रखना, ठीक है, ये बता ही दिया था मैंने। अब आ जाओ जेठ के महीने में गर्मी पड़ती है, भयंकर भयंकर वाली गर्मी पड़ती है। हमारे बुजुर्गों को एक बात बताते कि गर्मी में पानी क्या हो सकता है, पानी बरसात से आएगा और बरसात तब होगी जब पेड़ पौधे होंगे। तो उन्होंने जेठ के महीने में पेड़ पौधों की पूजा की। इस अमावस्या को पेड़ पौधों की पूजा की गई। हम इसको वटवृक्ष अमावस्या कहते हैं और हम कहते हैं इस दिन बड़ की पूजा की जानी चाहिए। बड़ जो बड़ का पेड़ होता है उसकी पूजा की जानी चाहिए। बैनियन ट्री इज वर्शिप्ड, कि बेनियन ट्री की पूजा की जाए या बड़ की पूजा की जानी चाहिए। और जब हमने वटवृक्ष की पूजा की जेठ की अमावस्या को, जब गर्मी बहुत ज्यादा थी, हमने पेड़ पौधों की पूजा की, धरती पर पानी आए और धरती पर पानी क्या, मां गंगा साक्षात धरती पर उतर गए थे। शुक्ल पक्ष की दसवीं को गंगा दशमी होती है, गंगा जी धरती पर आ गए थे। भरतपुर में एक जगह पड़ती है कामा, यहां पर मेला लगता है।
कामा भरतपुर के अंदर एक मेला लगता है, शुक्ल पक्ष की दशमी को गंगा दशमी मनाई जाती है। फिर एक कहानी है कि भगवान राम के एक पूर्वज हुए थे राजा सगर, जिन्होंने अश्वमेध यज्ञ किया था। यज्ञ के घोड़े के पीछे उनके साठ हजार भाई बंधु चल रहे थे। एक ऋषि के आश्रम में घोड़ा घुस गया और ऋषि ने वो घोड़ा बांध दिया। सैनिक गए और उस समय ऋषि तपस्या में बैठे हुए थे। घोड़े को खोलते समय उन्होंने ऋषि की तपस्या में विघ्न डाला और ऋषि ने क्रोधित होकर श्राप दिया कि जाओ तुम सारे पत्थर के बन जाओ। वो सारे के सारे मर गए और पत्थर के बन गए। हम ऐसा मानते हैं कि हिंदू का अग्नि में अंतिम संस्कार नहीं हो तब तक उसको मोक्ष नहीं मिलता। अब उन पत्थरों को अग्नि में अंतिम संस्कार कैसे करवाया जाए? कहा गया इनके मोक्ष का अन्य क्या तरीका हो? किसी ने कहा कि यदि माँ गंगा साक्षात धरती पर आए और इनके ऊपर से निकल जाए तो इन पत्थरों को मुक्ति मिल सकती है, इनको मोक्ष प्राप्त हो सकती है। सगर के बाद में जितने राजा बने उन्होंने माँ गंगा की घनघोर तपस्या की, पर माँ राजी नहीं हुई तो नहीं हुई। फाइनली एक राजा है भागीरथ, और राजा भागीरथ ने इस बार माँ गंगा की तपस्या की। माँ गंगा इस बार राजी हुए और उन्होंने कहा कि राजा भागीरथ, मैं धरती पर आने के लिए तैयार हूँ, मैं तुम्हारी तपस्या से बेहद राजी हूं, मैं तुम्हारे पूर्वजों के ऊपर से निकलकर उनको मुक्ति प्रदान कर दूंगी। पर राजा भागीरथ, एक समस्या दूसरी है, मेरा प्रवाह, मेरा वेग इतना तेज है कि मैं स्वर्ग लोक से जब धरती पर गिरूंगी तो धरती पर खड्डे खड्डे कर दूंगी। कोई ऐसी जगह बताओ मुझे जहां पर मैं गिर सकूं। एक बार फिर समस्या उत्पन्न हुई। समस्या का हल निकालने के लिए एक बार फिर हलाहल महादेव नीलकंठ भगवान शिव तैयार हुए और भगवान शिव ने कहा कि गंगा को कहा जाए कि मेरी जटाओं के अंदर आकर गिरे और मेरी जटाएं जो गंगा के वेग को, उसके प्रवाह को, उसके तेज गति को झेल लेगी। आज भी आप भगवान शिव की जब भी कभी फोटो देखते हैं तो उनमें उनकी जटाओं से एक धारा निकल रही है, जिसके लिए हम कहते हैं कि मां गंगा है। मां गंगा सबसे पहले शिव की जटाओं में गिरी और वहां से वो धीरे धीरे धरती पर प्रभावित होती हुई सगर के उन साठ हजार भाई बंधुओं पर आकर निकल गई और उन्हें मोक्ष प्रदान किया। उसके बाद से हम ये भी मानते हैं कि जब तक गंगा जी के अंदर अस्थियों का विसर्जन नहीं किया जाए तब तक भी मुक्ति प्राप्त नहीं होती। इसलिए आज दिन तक हम अपने अस्थियों का विसर्जन करने के लिए माँ गंगा के पास में जाते हैं। इसलिए अक्सर मैं कहता हूं आपको कि गंगा भारत के अंदर केवल एक नदी मात्र नहीं है। ऐसा हमारा सुप्रीम कोर्ट भी कहता है कि गंगा ह्यूमन है। एक मनुष्य को जितने अधिकार मिले हमें fundamental rights article 12 to article 35 जो आप पर लागू होते हैं वो गंगा पर भी उतने ही तरीके से अच्छे तरीके से लागू होते हैं। इसलिए मैं कई बार कहता हूं कि भारत में गाय, गंगा और गोविंद हमेशा से पूजनीय रहे, पूजनीय है और पूजनीय रहेंगे। तो गंगा जी धरती पर आए थे दसवीं के दिन, इसलिए हमने गंगा नदी की पूजा की। हमने गंगा नदी की याद में मेला लगाया गंगा दशमी का। कामा भरतपुर के अंदर उनका मेला लगता है। और जब हमने पेड़ पौधों की पूजा की, वटवृक्ष अमावस्या मनाई, बड़ की पूजा की, पानी पानी हो गया धरती पर। जब धरती पर पानी पानी हो गया तो गंगा जी जब धरती पर आ गए तो धरती पर खूब सारा पानी आ गया। पेड़ पौधों की पूजा की, गंगा जी धरती पर आए तो हमने एक दिन पानी पिया और हमने पानी के प्रति अपना श्रद्धा व्यक्त की और हमने कहा जो इतना पानी आ गया तो एक दिन हम खुद नहीं पिएंगे, आज तो लोगों को ही पिलाया जाए। अक्सर हम कहते हैं निर्जला एकादशी।
ज्येष्ठ की जो शुक्ल पक्ष की एकादशी है ये निर्जला एकादशी है, निर्जला एकादशी कहते हैं इसको। आप पानी नहीं पियो तो फायदा है, आप दूसरों को पानी पिलाओ तो भी फायदा है। कहते हैं अर्जुन ने भगवान कृष्ण से एक बार पूछा कि भगवान कृष्ण यदि मैं यदि कोई एक व्रत रखना चाहूं तो कौन सा व्रत रखूं जिससे मुझे सारे अन्य व्रतों का भी फल प्राप्त हो। भगवान कृष्ण मुस्कुराकर बोले कि अर्जुन तुम निर्जला एकादशी रख लो। तो निर्जला एकादशी का वो प्रताप मिलता है। तो आप भी निर्जला एकादशी का व्रत करना, आप खुद मत पीना, दूसरों को पानी पिलाना। और यहाँ अक्सर अपने गाँव में देखते ही हैं कि लोग दूसरों को पानी पिलाना पसंद करते ही हैं। मैंने जयपुर में ये व्यवस्था ज्यादा देखी कि यहाँ पर खूब जगह जगह पर लोग प्याऊ टाइप की लगा, सबील बोलते हैं उनको, तो वो लगा लेते हैं और उन सबीलों के अंदर लोगों को पानी पिलाते हैं, ठंडा पानी रखते हैं। मैं तो एक बार जब नया नया यहाँ पर आया था तो एक दिन पुलिये से नीचे ढल रहा था, नहीं <coughs> बाइक भी ढंग से चलानी आती नहीं थी, डरता डरता ही चलाया करता था। पुलिये से नीचे उतरते टाइम बाइक के सामने चार मुस्टंडे टाइप के भाई लोग आए और उन्होंने कहा साइड में लगा ले। मुझे लगा यार आज पीछे कोई गलती हो गई होगी, हो सकता है किसी गाड़ी वाड़ी में टच हो गई और आज ये पिटेंगे जिसमें शक नहीं है। अपने डरते डरते पूछा भैया भैया क्या हुआ क्या बात, उन्होंने कहा अरे साइड में तो लगाओ आप। मतलब यार लगा ही लेते हैं कि उठा के नीचे नहीं फेंक दे मुस्टंडे और ढंग के। मैं बहुत पतला सा दुबला सा हुआ करता था उन दिनों में। बाइक साइड के अंदर लगाई, चाबी लेके उनके पास वापस गया कि हाँ भैया। तब मेरी नजर पड़ी कि उन्होंने ठंडे पानी के मटके वटके रख रखे थे, बर्तन वर्तन रख रखे थे, एकदम चिल्ड चिल्ड शरबत ला के मुझे उन्होंने दिया और कहा लो ये पीजिए। और तब मेरी सांस में सांस आई। मैं ये तो उन्होंने कहा आज निर्जला एकादशी आपको पता ही नहीं, और हम तो आज पुण्य कर रहे हैं, हमने निर्जला एकादशी का व्रत रखा है, हम खुद तो पानी पी नहीं रहे हैं, आपको पानी पिला रहे हैं। भैया इससे क्या होगा? तो आप देखो आप इतनी गर्मी के अंदर यदि ठंडा पानी पियोगे आपकी आत्मा तृप्त नहीं होगी। और हाँ यार ये बात तो सही, इतना ठंडा पानी पिलाया आपने गर्मी में, अच्छा तो फील होता है, तो आपके दिल से जो दुआएं निकलेगी वो दुआएं हमें मिलेगी, इसका फल हमें प्राप्त होगा। मैंने उनको मुस्कुरा के कहा भैया चिल्ड चीजें तो कहीं और भी होती है, कोई दूसरी चिल्ड चीज पिलाते तो दुआ शायद ज्यादा नहीं निकल जाती, पानी क्यों पिलाया जाए, वो बात है, पर पानी तो पिला ही देना चाहिए कम से कम। तो निर्जला एकादशी का व्रत किया जाता है भाई। उदयपुर में इस दिन पतंगे उड़ती है, उदयपुर में इस दिन पतंगे उड़ाई जाती है, पतंगों का सीजन है ये। वही जो मैं कभी मैंने पहले भी आपको बताया होगा कि पतंगे उड़ाने के लिए त्योहार नहीं होता, पतंगे उड़ाने के लिए सीजन चाहिए। जब मौसम साफ होगा तब पतंगे उड़ेगी। जयपुर वाले मकर संक्रांति पर पतंगे उड़ा लेते, उदयपुर में निर्जला एकादशी पर पतंगे उड़ा लेते हैं, बीकानेर वाले आखातीज पर पतंगे उड़ा लेते हैं, जहां तक मुझे याद आता है जोधपुर साइड वाले रक्षाबंधन पर पतंगे उड़ा लेते हैं। क्योंकि जब जिनके मौसम साफ रहेगा तब पतंगे उड़ेगी यार, स्वाभाविक सी बात है। और जयपुर में मकर संक्रांति पर मौसम साफ हो जाता है। जयपुर में बड़ा त्योहार है, इसलिए पतंगों का नाम आते है सबसे पहले जयपुर याद आता है। मुझे लगता है यार मकर संक्रांति पर हमारे बीकानेर साइड में, चूरू साइड में तो कोई पतंग उड़ा ही नहीं सकता, क्योंकि मकर संक्रांति पर इतना घनघोर कोहरा रहता है कि बंदे को बंदा ना दिखाई दे, दस मीटर की दूरी पर खड़ा क्या है ये ना दिखाई दे, तो वहां पर पतंगे उड़ाएगा ही कोई कैसे। जयपुर में ठंड पड़ती नहीं है, पड़ती है तो गुलाबी ठंड पड़ती है, मकर संक्रांति तक तो ठंड बिखर और जाती है पूरी तरीके से, इसलिए यहाँ पर इजीली पतंगे उड़ाई जा सकती है, तो यहाँ पर लोग पतंगे उड़ा लेते हैं इस दिन। तो वो जयपुर में ठंड कम पड़ती है तो मुझे और याद आता है, मैं आगे हस्तकला में और पढ़ाऊंगा आपको कि जयपुर में एक रजाई मिलती है, इसको पाव रजाई बोलते हैं, पतली सी, एकदम पतली सी रजाई होती है। हम छोटे थे, बच्चे थे तब तो यूं बातें करते घरों के अंदर की जयपुर वाली रजाई है ना, माचिस की डिब्बी में फिट हो जाती है, अब इतनी नहीं होती पर एकदम पतली सी रजाई होती है। अब जयपुर की पाव रजाई फेमस है क्योंकि जयपुर में ठंड इतनी पड़ती है पाव रजाई से रुक जाती है। मुझे लगा यार ये पाव रजाई कोई अपने चूरू में उड़ के सो जाए तो सुबह तक पाव मिले, तीन बटा चार आदमी गायब हो जाए, ढाई ढाई किलो वाली दो उड़ के सोते हैं तो भी सुबह तक हालत खराब हो जाती है। पर जयपुर में भाई ठंड पड़ती नहीं, इसलिए अपने आप में मकर संक्रांति पर आप उड़ा लो, इधर निर्जला एकादशी पर उड़ा लो। बस जेठ में तीन ही, बड़मावस, गंगा दशमी, निर्जला ग्यारस। पेड़ पौधों की पूजा की, पानी आया पानी पिया नहीं। आषाढ़ कृष्ण पक्ष पूरा खाली है, आप थैंक यू बोल सकते हो कृष्ण पक्ष को। शुक्ल पक्ष के अंदर एकम, वापस कल वाली बात याद कर लो, गुप्त नवरात्रि शुरू हो जाएंगे। मैं कल ही आपको बता रहा था नवरात्रि दो प्रकार के होते हैं, एक प्रकट और एक गुप्त। प्रकट नवरात्रि फिर दो होंगे, आश्विन और चैत्र, एक शारदीय एक बसंत। गुप्त नवरात्रि फिर दो आएंगे, एक माघ और एक आषाढ़। हमेशा शुक्ल पक्ष में आएंगे, हमेशा एकम से शुरू हो जाएंगे। आगे सब नवरात्रि आएंगे तो अष्टमी या नवमी हमेशा होगी, ये नवमी होगी, इसको भदलिया बोलते हैं। नक्षत्र होता है भदलिया, बिना पंडित जी से पूछे ब्याह कर लो। अबुज सावा है, भदलिया नवमी होती है। कल मैं फिर आपको बता रहा था कि कार्तिक वाली एकादशी को देवता जाग जाते हैं, आषाढ़ वाली एकादशी को देवता सो जाते हैं। ये देवशयनी एकादशी है। आचार संहिता लागू हो जाती है, इसके बाद शादी ब्याह बंद हो जाते हैं, तो देवशयनी एकादशी। इसलिए भदला नवमी का सावा सबसे बड़ा होता है। एक तो अबुज सावा बिना पंडित जी से पूछे ब्याह किए जा सकते हैं, फिर एकादशी के दिन देवशयनी एकादशी आ रही है, देवता सो रहे हैं, उसके बाद सावे बंद हो जाएंगे, इसलिए बदलिया पे सबसे अधिक शादियां होती है। आप बदलिया का कभी इस बार ध्यान देना, नक्षत्र बदला नक्षत्र वाले जब भी सावा होगा, ये आषाढ़ वाली नवमी की जब भी शादियां होंगी, आपको खूब सारी बारातें बारातें मिलेगी। लोगों को लगता है यार फिर सावे बंद होने वाले हैं, इसी में कर लेते हैं अपने, तो ये याद रखना दोनों चीजें। फिर पूर्णिमा, आषाढ़ की पूर्णिमा अपना टीचर्स डे है, गुरु पूर्णिमा है।
गुरु वेदव्यास का बर्थडे है ये, तो व्यास पूर्णिमा भी कहते हैं हम इसको। तो गुरु पूर्णिमा का दो या व्यास पूर्णिमा का दो, एक ही बात है। श्रावण का कृष्ण पक्ष यदि आपको याद हो तो मैंने खाली छोड़ दिया था क्योंकि मैंने शुक्ल पक्ष से ही शुरू किए थे, ये कृष्ण पक्ष पे हम वापस पढ़ लेते हैं। पंचमी सावन के महीने में घास फूस ज्यादा उग जाता है, सांप ज्यादा आते हैं, इसलिए पंचमी को नाग पंचमी है। हमने नाग को दूध पिलाया, सांप को दूध पिलाया, हे सांप देवता डसना मत, खाना मत, ध्यान रखना हमारा। पर सांप अपने व्यवहार को कहाँ छोड़ पाए, चंदन के लिपटा रहता, उसके बावजूद चंदन की खुशबू को ग्रहण ना करके हमेशा जहर ही उगलता है। तो जब सांप नहीं माना तो हमने नवमी को नेवले की पूजा की। नेवला नीडर होता है और हमने नेवले को कहा कि हे नेवले तू सांप को खा जा, हमने सांप की सुपारी दे दी। मैंगूज, मैंगूज बोलते हैं, नेवले की पूजा की, नीडरी नवमी। पहले सांप की पूजा की, सांप नहीं माना तो हमने नेवले की पूजा कर ली, तो भाई नेवला इसको ही खा जाएगा। और फिर अमावस्या है, सावन के महीने में जब सब हरा ही हरा है तो हरियाली अमावस्या। यदि आपको याद हो तो मैंने एक बार पहले और जिक्र किया था कि मेवाड़ का ये बहुत बड़ा त्योहार है। मैंने ये भी बताया था कि विजय सिंह पथिक इसलिए हरेली अमावस्या के दिन ऊपर माल पंच बोर्ड कर उनकी स्थापना करते हैं। तो ये उदयपुर के अंदर बहुत बड़ा मेला लगता है, फतेह सागर झील मेला। फतेह सागर झील मेला उदयपुर के अंदर मेवाड़ का त्योहार है। कलेक्टर की तरफ से अवकाश रहता है, अपने बाकी राजस्थान में नहीं रहता पर उदयपुर में रहता है। अजमेर के गांव के अंदर बहुत पुराने दो पेड़ खड़े हैं, हम उनको कल्प वृक्ष कहते हैं और उनका मेला लगता है, हम इसको कल्प वृक्ष मेला बोलते हैं। उस गांव का नाम है मंगलियावास। मंगलियावास अजमेर। एक गंगानगर के अंदर एक गुरुद्वारा है बहुत पुराना, बुड्ढा जोहड़ गुरुद्वारा बोलते हैं उसको, वहां पर मेला लगता है, तो बुड्ढा जोहड़ मेला है श्री गंगानगर में, बुड्ढा जोहड़ मेला होता है। तीन मेले याद रखना हरियाली अमावस्या के, फतेह सागर झील मेला, कल्पवृक्ष मेला, बुड्ढा जोहड़ मेला। श्रावण में पहले सांप की पूजा करो नाग पंचमी, फिर नेवले की पूजा करो निडरी नवमी, हरियाली हरियाली रहती है सब तो हरियाली अमावस्या। उधर दो बताए हुए, श्रावण शुक्ल तृतीया को आपकी छोटी तीज और पूर्णिमा को रक्षाबंधन। फिर आगे वाले सारे पढ़ लिए।